ओके, मी पुन्हा सांगतोय, तुम्ही कारण शोधण्यापेक्षा आपली सोय होते का एवढ्यावरच लक्ष द्या. आणि लॉकडाऊन आहे म्हणून उगी टाइमपास करण्याचा प्रयत्न करू नका. तुम्हाला अभ्यास बघा जसं रेग्युलरमध्ये होता तसाच करावा लागेल. जर त्याच्यापेक्षा वेगळं जराही काही करण्याचा प्रयत्न केला तर तुम्हाला नुकसान होणार आहे. बारा तास तुमचा टाइम टेबल असला पाहिजे. आता तुम्हीच ठरवायचं ते तुमचं आहे का नाही. ओके, आणि मला माझी गॅरंटी आहे की युट्यूबवरचे व्हिडिओ चांगले आहेत, फक्त त्याला स्वतःची हिंमत लागते करत बसण्याची, आळशीपणा जमत नाही. तर आपण electrophilic substitution, okay, we were looking at the electrophilic substitution reactions, that is benzene. There is no need, concentrate होतंय, सर्वच होतंय, काही टेन्शन घ्यायची गरज नाही. उगी तुम्ही हे नखरे, ह्याला मी नखरे म्हणतोय बाळांनो, खरं सांगतो मी. हा, सोय जर नसली असती ना मला वाटलं असतं, पण हे नखरे झाले, तुम्हाला खरं सांगतो मी. आणि नुकसान तुम्हाला फार वाईट होईल बरं का, फार वाईट होईल, लक्षात घ्या. तुम्ही असं करू नका. सध्या शिक्षकांना लॉकडाऊनचं तर कारण भेटलेलंच आहे, लॉकडाऊन आहे आम्ही तरी काय करावं म्हणून. पण तुम्ही कारण कुणाला देणार? तुम्ही कारण देऊ शकत नाही प्लीज. त्याच्यामुळं माझं मत आहे युट्यूबवरती सर्व राईट होतंय, प्लीज तुम्ही त्याच्यावर फोकस करा आणि फोन करत राहा सरांना. सिलेबस सतत पुढे ठेवायचा आपण. ओके, सो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन में हमने देखा था हेलोजिनेशन, सल्फोनेशन, नाइट्रेशन और उसके बाद अल्काइलेशन, असाइलेशन. तो जैसे बेंजीन रिंग दिखाती है वैसे ही बेंजीन रिंग के डेरिवेटिव्स भी दिखाते हैं. मतलब बेंजीन रिंग के डेरिवेटिव्स क्या होते हैं? ऐसी बेंजीन रिंग है और उसको कोई ग्रुप अटैच्ड है तो उसको डेरिवेटिव्स कहते हैं. तो ये बेंजीन रिंग हुई या बेंजीन रिंग का डेरिवेटिव हुआ, बोलो जरा अब फटाफट, come on. Yes, it is derivative. तो सिर्फ क्या है, अब ये हेलोजन है, मैंने कल बताया था, आपको अगर याद आ रहा है तो ठीक है. ये हेलोजन है, हेलोजन ऑर्थो पैरा डायरेक्टर है, मेटा डायरेक्टर है, come on, ortho para director है, एक्टिवेटर है या डीएक्टिवेटर है. अंजलि क्या हो रहा है ये, इसलिए मैं बोल रहा हूं ठीक से पढ़ाई करो यार, पढ़ाई करो. अंजलि दोनों गलत जवाब, पढ़ाई पे ध्यान दो जरा ठीक से देखो. सभी एक्टिवेटर्स ऑर्थो पैरा डायरेक्टर, सभी डीएक्टिवेटर मेटा डायरेक्टर, सभी एक्टिवेटर ऑर्थो पैरा डायरेक्टर, सभी डीएक्टिवेटर मेटा डायरेक्टर, ठीक है ना. सभी एक्टिवेटर्स, जरा ठीक से देखो, activators ortho para, deactivators meta, DM, DM, DM मतलब डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट, ऐसा याद रखो. डीएक्टिवेटर्स क्या है, मेटा डायरेक्टर्स है. इसके लिए एक्सेप्शन एक ही है, कौन है इस रूल को एक्सेप्शन एक ही है, कौन है, बोलो फटाफट.
Halogen, very good Anjali, जो कि हेलोजन है, जो कि क्या है, डीएक्टिवेटर है, लेकिन ऑर्थो पैरा डायरेक्टर है, राइट। तो ये देखिए, ये बेंजीन की रिंग, मतलब ये ओरिजिनल आपका हेलोजन डेरिवेटिव जो कि यहाँ पर मौजूद है, उसका अगर हेलोजनेशन करोगे तो बस यहाँ पे हेलोजन आके बैठेगा। अब और एक बात है, ये ऑर्थो पोजीशन पे भी आया और ये पैरा पोजीशन पे भी आया, क्योंकि ऑर्थो पैरा डायरेक्टर है ना, तो ये इस तरीके से। और बाय प्रोडक्ट क्या होगा, हेलोजनेशन में बाय प्रोडक्ट होता है एचसीएल, आपको पता है ना, मैंने जो बेंजीन की रिएक्शंस बताई थी, याद आ रही है ना? हाँ, अगर याद नहीं है तो बोलो। उसके बाद sulphonation, this is sulphonation. Sulphonation में ये देखिए, ये पैरा, ये ऑर्थो, दोनों पोजीशन पर सल्फोनिक ग्रुप आया, राइट। और बाय प्रोडक्ट H2O, मैंने बाय प्रोडक्ट नहीं लिखा है, क्यों? क्योंकि ऑलरेडी मैंने बेंजीन की रिएक्शंस बताई है। नाइट्रेशन में कॉन्सेंट्रेटेड HNO3, ये देखिए, ये भी कॉन्सेंट्रेटेड होना चाहिए, इस बंदे ने नहीं लिखा। कॉन्सेंट्रेटेड HNO3 और concentrated sulphuric acid, concentrated HNO3 और कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड, इन दोनों को मिला के क्या कहा जाता है? बोलो जरा, बोलो बेटा, इन दोनों को मिला के क्या कहा जाता है? कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड और कॉन्सेंट्रेटेड HNO3, इन दोनों के मिक्सचर को क्या कहते हैं? बोलिए जरा। यस, बहुत अच्छे। और सभी लोग प्लीज, कॉन्सेंट्रेटेड HNO3 और कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4, सभी लोग बोल रहे हैं क्या? नाइट्रेटिंग मिक्सचर सिर्फ एक नहीं बताया है दीपक, बाकी के लोग सो रहे हैं क्या बेटा? नाइट्रेटिंग मिक्सचर, बहुत अच्छे दीपक। बस पढ़ाई, एक बात याद रखना है मेरा, हमेशा जितने रीजन दे दोगे ना आप लाइफ को, रीजन कम पड़ जाएंगे, रीजन कम पड़ जाएंगे, इतने रीजन मिलेंगे आपको फेल्योर को एक्सप्लेन करने के लिए। और रीजन अगर नहीं ढूंढना है ये अगर आपने सोचा तो एक भी रीजन नहीं मिलेगा आपको। Path is straight way towards the success, ठीक है। इसलिए ना अगर रीजन ढूंढोगे तो आपका ही नुकसान है। Don't find the reason, just find the way. चलिए उसके बाद है Friedel Craft alkylation, anhydrous AlCl3 catalyst होता है, ये देखिए पैरा पोजीशन पे और ये ऑर्थो पोजीशन पे, ऑर्थो भी होता है पैरा भी होता है, दोनों, क्योंकि ये ऑर्थो पैरा डायरेक्टर है। डीएक्टिवेटर है, लेकिन हेलोजन डीएक्टिवेटर है, हेलोजन अगर डीएक्टिवेटर है तो रिएक्शन उतने फास्ट नहीं होगी जितनी की बेंजीन की होगी, रिएक्शन उतनी फास्ट नहीं होगी जितनी की बेंजीन की होगी।
रिएक्शन उतनी फास्ट नहीं होगी जितनी की बेंजीन की होगी। लेकिन देखिए किस तरीके से लिखता है ये बच्चा, कितनी मतलब ये सी एल लिखा है या ए लिखा है समझ नहीं रहा, होता है जल्दबाजी में सब कुछ हो जाता है। ये होता है सी एल सी एल, और ये देखिए ये, ये बॉन्डिंग ऐसे नहीं है, ये बॉन्डिंग ये ऐसे होनी चाहिए। मतलब जरा मैं इसको बताता हूं, ये सी ओ सी एच थ्री ना, ये, ये इसका मतलब है कि ये कार्बन के साथ बॉन्ड कर रहा है या हाइड्रोजन के साथ, ये गलत है, ये होना चाहिए ऐसा बेटा, इस कार्बन के साथ बॉन्डिंग है ये, ये एक्चुअली ऐसे होता है सी ओ सी एच थ्री, तो इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है सी ओ, नहीं नहीं ये तो गलत हो जाएगा ऐसा। ये देखिए ये सी ओ इधर और ये सी एच थ्री, क्योंकि किसके साथ बॉन्ड हो रहा है ना वो कार्बन वहां पे होना चाहिए, ये ऐसे। हम्म, हम्म, ये तो ठीक है, इसको कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये सभी फ्राइडल क्राफ्ट अल्काइलेशन, ये है आपका असाइलेशन, असाइलेशन, इसके लिए भी कैटलिस्ट क्या होना चाहिए, anhydrous A L C L three. ऊपर वाले को भी anhydrous C L three A L C L three चाहिए, anhydrous A L C L three catalyst होना चाहिए। ये फ्राइडल क्राफ्ट का अल्काइलेशन है। फिर इसमें ये गलती है क्या, देखो जरा क्या करे, ये देखिए ये बॉन्ड इधर नहीं आना चाहिए, ऐसा छोटा सा जो आया ना वो भी गलती कर देता है बहुत बड़ी। चलिए फिर ये सी एच थ्री का बॉन्डिंग ऐसा किया है, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए। सी एच थ्री ये देखिए ऐसे होना चाहिए, मतलब कार्बन के साथ बॉन्ड होना चाहिए यार, सिंपल सी बात है, क्या करते हो। और ऐसे, ऐसी बातों से ना बोर्ड में मार्क्स कटते हैं। ये देखिए ये, ये कार्बन के साथ बॉन्ड होना चाहिए ऐसा, कार्बन के साथ। चलो ये है आपका सल्फोनेशन, ये नाइट्रेशन है, this is nitration, this is sulphonation. और इन सभी रिएक्शन में पैरा प्रोडक्ट मेजर प्रोडक्ट होता है। ये हेलोजिनेशन, और ये पैरा प्रोडक्ट मेजर प्रोडक्ट है। सभी के पैरा प्रोडक्ट मेजर है। यहाँ पे क्या बोला है? Halogens are deactivators and ortho para directors due to plus R effect. Ortho para directors due to plus R और डीएक्टिवेटर्स क्यों है? ड्यू टू इंडक्टिव इफेक्ट, क्योंकि इनका inductive effect greater than halogen है, सॉरी प्लस आर है। और एक बात यहाँ पे क्या याद रखनी है? Para product, para products are major, para, और ये हमेशा के लिए याद रखना है, para products usually major products होते हैं क्योंकि वहाँ पे स्टेरिक हिंड्रेंस कम आता है। तो चलो इसमें कोई प्रॉब्लम है? आगे चलो, बोलो जरा, आगे चलो।
Okay, sorry sorry sorry, हम्म हम्म ठीक है। ये देखो, देखो ये जो पेज है ना, इस पेज को जरा पहले लिख लो ठीक से, देखो जरा, मैंने बोला था, क्या बोला था कि, कि ortho para position, sorry electrophilic substitution दिखाती है बेंजीन रिंग, लेकिन न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन नहीं दिखाती, राइट? न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन नहीं दिखाती। लेकिन अगर उसका न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन दिखाना है तो हमको ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर इलेक्-, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगाना पड़ता है, नाइट्रो जैसा। ये अगर यहाँ पे क्लोरीन है तो ये NO2 अगर यहाँ पे लगाओगे तो रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ता है। चलो ये याद आया क्या? चलो याद आया क्या ये? अरे याद आया ना, हाँ। तो ये देखो, और एक ऐसा क्यों होता है ये मैंने बताया था। मान लो कि ये पैरा पोजीशन पर NO2 है, मान लो ये क्लोरीन है, इसके ऊपर मान लो ये OH ने अटैक कर दिया, फिर ये यहाँ से चार्ज यहाँ पे चला आया, फिर ये निगेटिव चार्ज यहाँ पे आया, फिर ये निगेटिव चार्ज छलांग लगा के यहाँ पे आता है। देखिए इसने कैसी गंदी सी डायग्राम बनाई है, ये देखिए, ये, ये पूरा गलत है बेटा, ये, ये, ये ऐसी नहीं होनी चाहिए। कहाँ से लिया है बॉन्ड एक्चुअली, कहाँ से लेना चाहिए इसने? ये देखिए यहाँ से लेना चाहिए और यहाँ पे जाना चाहिए। उसने कार्बन से लिया है। हाँ ये देखिए यहाँ पे करेक्ट किया है, यहाँ पे राइट किया है कि ये बॉन्ड इस कार्बन के ऊपर चला आया, लेकिन यहाँ पे ना ये यहाँ से यहाँ कर रहा है ये, तो ये गलत बात है ना बेटा। ये देखो यहाँ से यहाँ होना चाहिए। समझा क्या उसने क्या गलत किया है, समझा क्या रे? ठीक है। फिर मैंने बोला कि ये जो माइनस चार्ज यहाँ, अरे पूरा गलत गलत कर दिया है इसने बहुत। मैं जरा इसको थोड़ा फेयर कर देता हूँ, चलो इसको जरा फेयर कर देता हूँ बेटा। एक काम करते, चला एक मिनट, इसको जरा फेयर ही कर देते। ये लो, हम्म, अब ठीक से इसको जरा फेयर कर देता हूँ। ये तो वर्ड्स है, इनको रहने दो। अब देखो मैंने क्या बोला था, हम्म, अब आराम से बेटा, हाँ? पूरा का पूरा आराम से देखेंगे मांजरा क्या है। मैंने बोला था, ये देखो, ये जो है मान लो ये electrophilic substitution reaction, nucleophilic substitution हो रही है, और ये OH, मान लीजिए ये OH आया और मान लो, या फिर ये है आपका क्लोरीन, और ये OH ने ये ऐसे अटैक कर दिया, यहाँ पे अटैक कर दिया, मतलब इस बॉन्ड को यहाँ से यहाँ जाना चाहिए। ठीक से देखो कहाँ से कहाँ है, उसने क्या किया था, कहीं पे तो यहाँ से ले लिया इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे डाल दिया। ऐसा नहीं होता है बेटा, कहाँ से इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं देखो जरा, ये डबल बॉन्ड टूट के यहाँ आ रहा है, यहाँ से भी दिखा सकते हो या फिर ऐसे भी दिखा सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। इन दोनों में से कौन डबल है कौन सिंगल है ये कोई जरूरी नहीं है। आप इसको भी सिग्मा बोल सकते हो, इसको पाई बोल सकते हो, ठीक है। तो फिर अगर ये बॉन्ड टूट गया तो ये बॉन्ड उसकी जगह ले लेगा, तो कोई बात नहीं है, ठीक है। लेकिन फिर भी समझने के लिए मैं क्या करता हूं, इसको ऐसा इधर से लेता हूं। अब देखिए यहां पे आया आपका माइनस चार्ज, राइट। फिर यहां पे आया आपका क्लोरीन, ये है आपका OH, यहां पे डबल बॉन्ड, यहां पे डबल बॉन्ड। चलो अब समझ में आया, पहला स्टेप समझ में आया ये? यस और नो बोलो जरा। यस, ओके। अब आगे क्या होगा, इस, ये जो है ना, इसके रेजोनेंस स्ट्रक्चर बनाता हूं मैं, मतलब इसका रेजोनेंस स्ट्रक्चर कैनोनिकल फॉर्म्स। तो ये देखिए, ये यहां से यहां जाएगा ठीक से, ऐसे नहीं कुछ भी करते हो आप, बाद में क्या करोगे, यहां से इधर डाल दोगे। अरे ऐसा नहीं है बेटा, कार्बन से अभी वो बॉन्ड में जा रहा है वो, ये देखो यहां बॉन्ड के अंदर, और ये जो है ना अब यहां से ऐसे करते हो, क्यों ऐसा करते हो, वहां से क्या उठा रहे हो आपको पता तो होना चाहिए। अरे यहां से उठा क्या रहे हो आप, हाँ? कार्बन को उठा रहे हो क्या? नहीं ना, एरो से हम इलेक्ट्रॉन उठाते हैं। तो यहाँ पे जो डबल बॉन्ड है ना, आप एक तो यहां से ले लो या फिर ऐसा ले लो और उसको इस कार्बन के ऊपर डाल दो।
तो यहाँ आएगा माइनस चार्ज, यहाँ आएगा डबल बॉन्ड, यहाँ सिंगल, यहाँ डबल बॉन्ड, फिर यहाँ OH, यहाँ Cl, ये हो गया कैनोनिकल फॉर्म। कैनोनिकल फॉर्म को हम कैसे लिखते हैं? ऐसे, ये देखिए, राइट। और कैनोनिकल फॉर्म है इसलिए मैं क्या करूँगा, इनको ब्रैकेट कर दूँगा, क्योंकि रिएक्शन से पैदा तो हो रहा है ये, लेकिन ये इसका कैनोनिकल फॉर्म है ना, तो इनको ब्रैकेट के अंदर लिख लेंगे कि बताने के लिए ये कैनोनिकल फॉर्म है भैया। फिर उसके बाद ये देखिए यहाँ पे जाएगा, उसके बाद ये वाला डबल बॉन्ड। अब आप बोलोगे कि ये तो बॉन्ड टूट गया, फिर यहाँ पे कुछ ऐसा बॉन्ड तिरछा होना चाहिए, मैंने बोला ना ये टूट गया तो ये सिग्मा बन जाता है, ठीक है। तो उसके बाद अब देखो यहाँ पे डबल बॉन्ड आता है और ये डबल बॉन्ड यहाँ से इधर इलेक्ट्रॉन को दे देता है। क्यों दे देता है? क्योंकि अगर यहाँ डबल बॉन्ड आया तो इस कार्बन के तो पाँच बॉन्ड हो रहे हैं ना, क्योंकि एक हाइड्रोजन ऑलरेडी है उसके ऊपर, तो इसलिए ये यहाँ पे चला गया और ये यहाँ पे तो डबल बॉन्ड है ही, O H C L. चलो अब मैं ये बोल रहा हूँ कि ये जो भी इंटरमीडिएट है ये कैनोनिकल फॉर्म से, अगर मैं यहाँ पर पैरा पोजीशन पर नाइट्रो ग्रुप लगा देता हूँ, अगर अब इसको मैं थोड़ा सा हटा देता हूँ, थोड़ा सा एडजस्ट करके लिखूँगा इसको, इस एरो को, और अगर इस पैरा पोजीशन पर मैं नाइट्रो ग्रुप लगा देता हूँ, अब ये यहाँ पे भी थोड़ा एडजस्ट करना पड़ेगा मुझे, तो ये माइनस यहाँ पे लगा दे रहा हूँ मैं, और इस माइनस से ये इधर जा रहा है। अब इस इंटरमीडिएट को देखोगे तो इसका ये माइनस चार्ज ये नाइट्रो ग्रुप स्टेबलाइज कर सकता है, मतलब इसके खुद के एक दो कैनोनिकल फॉर्म्स होंगे।
कैसे होंगे? ये माइनस देखिए यहाँ से इधर तो चला गया, ये भी एक स्ट्रक्चर बनता है। अब यहाँ से नीचे भी एक स्ट्रक्चर अगर मैं निकालूँगा तो ये माइनस यहाँ से इधर भी आ सकता है, है ना? ये भी तो एक पॉसिबिलिटी है ना, है कि नहीं? तो ये माइनस को ये नाइट्रो ग्रुप थोड़ा सा स्टेबलाइज कर रहा है। सो यहाँ पे मैं लिखूँगा negative charge is stabilized by nitro group, negative charge is stabilized by nitro group, negative charge is stabilized by nitro group. समझ में आ रहा है ना ये? तो इसीलिए इंटरमीडिएट की स्टेबिलिटी बढ़ गई, सही बात है ना? इंटरमीडिएट की स्टेबिलिटी बढ़ गई, इंटरमीडिएट की स्टेबिलिटी बढ़ गई तो रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ रहा है। यही मुझको इससे बताना है, राइट? और यही बात होती है अगर हम पैरा ऑर्थो पोजीशन पर लगाते हैं तो, ऑर्थो पोजीशन पर अगर NO2 को लगाते हैं हम तो यही बात होगी, वो यहाँ पे रहेगा NO2, ये देखिए यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे NO2 होगा, और जब निगेटिव चार्ज यहाँ पे आएगा तो उसको बैलेंस करेगा, मतलब बैलेंस नहीं स्टेबलाइज करेगा। तो इसीलिए ऑर्थो पैरा पोजीशन पे NO2 लगाते हो या फिर कोई इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगाते हो तो रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ती है। ये जो मैंने बताया था उसका पेज उसने यहाँ पे लिखा है। तो दूसरे भी स्ट्रक्चर हम निकाल सकते हैं, लेकिन मुझे लग रहा है कि आप उसको ट्राई कर सकते हो, या फिर क्या कितनी देर लगेगी, बस इसको ही कॉपी पेस्ट करना है, कंट्रोल सी। हाँ ये देखिए यहाँ पे ना पैरा पोजीशन पे है, हाँ ये अब देखिए बस अगर पैरा ऑर्थो पोजीशन पे है तो क्या होगा अभी, सिंपल सी बात है, बस यहाँ से हटा दो NO2 को, क्या करना, बस यहाँ से हटाना है और पैरा पोजीशन पर लेके जाना है उसको, ठीक है, सॉरी ऑर्थो पे, अगर ऑर्थो पे लगाते हो NO2, ये देखो NO2, ये देखो NO2, ये रहा NO2, और ठीक से ही अगर दिखाना है तो क्या करेंगे, इसको बस थोड़ा सा घुमा दो यार, क्या है, कंप्यूटर है ना तो कोई बात ही नहीं है, कुछ भी कर सकते हो इसमें। ये लो, इसको घुमा दिया, इधर पीछे ले लिया। अब एनओ2 का अच्छे से स्ट्रक्चर निकालो आराम से, बड़े आराम से। ये देखो एन डबल बॉन्ड ओ, ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड होता है। अब ये जो है, ये जो निगेटिव चार्ज है, ये एक्चुअली कैसे निकालना चाहिए, थोड़ा ढंग से, क्योंकि ये बॉन्ड के ऊपर निगेटिव चार्ज है ऐसा दिख रहा है, राइट, ऐसा दिख रहा है ना, तो अब अंदर से भी ले सकते हो निगेटिव चार्ज को, ये ऐसे, या फिर आप ठीक से जरा छोटा सा इधर निकाल दो। अब ये निगेटिव चार्ज यहाँ पे जाएगा और फिर ये यहाँ पे जाएगा, ऐसे भी तो हो सकता है, इसके आगे एक कैनोनिकल फॉर्म आ ही सकता है। तो इस तरीके से ये स्टेबलाइज हो रहा है, negative charge is stabilise by NO2 group. बस इसको इस वर्ड्स को यहाँ पे लिखना चाहिए। समझ में आया? ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर NO2 group लगाने पर किस तरीके से इंटरमीडिएट की स्टेबिलिटी बढ़ रही है। ये है वो पेज। इस पेज को बस मैं अभी अगला नाम 128 नहीं चाहिए, ये, ये कहां पे चाहिए पेज 128 वाला पेज यहां पे चाहिए बेटा। हाँ ये देखिए, इस यहां पे चाहिए, मतलब इसके आगे कौन सा है 122, 122 ये कर देता हूं मैं इसको। ये देखिए, ओके, अब आपको समझ में आएगा कि मुझे बोलना क्या है। ये देखिए, ये होगा पहले, ये होगा कि न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन एरोमेटिक रिंग नहीं दिखाना चाहती, उसके चार रीजन। उसके बाद दिखाती है अगर ड्रास्टिक कंडीशन लगाई तो, लेकिन ड्रास्टिक कंडीशन डेंजरस है तो हम केमिस्ट्री का यूज करते हैं और ऑर्थोपैरा पोजीशन पे इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगाते हैं, जिससे कि ड्रास्टिक कंडीशन कम हो जाती है। क्यों कम हो जाती है, उसके ये रीजन, ठीक है। और उसके आगे इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन तो अपना कंटिन्यू हुआ ये यहां तक। अब उसके बाद फाइनल रिएक्शन है इस चैप्टर की, जो कि एरोमेटिक रिंग और मतलब वुर्ट्ज़ रिएक्शन है। और एरोमेटिक देखिए, सबसे पहले आपकी वुर्ट्ज़ रिएक्शन क्या थी वो देखो पहले। वुर्ट्ज़ रिएक्शन क्या थी, अगर दो अल्काइल हैलाइड लोगे तो ये दो अल्काइल हैलाइड एक दूसरे से चिपक जाते हैं, आर आर। वैसे ही दो अरिल हैलाइड लोगे तो ये दोनों एक दूसरे से चिपक जाएंगे, बस इतना ही है। पहले ये समझ में आया क्या बोलो? जो अल्काइल हैलाइड के लिए है वही अरिल हैलाइड के लिए है वुर्ट्ज़ फिटिग रिएक्शन। फिटिंग नहीं है ये, फिर से इसने भी गलती कर दी, ये फिटिंग नहीं है बेटा, फिटिग है, फिटिग।
ये फिटिग है, फिटिग कई बार हो जाता है ये गलती, फिटिग रिएक्शन, ठीक है, वुर्ट्ज़ फिटिग रिएक्शन। हाँ, तो अगर आप एक अल्काइल हैलाइड लेते हो और एक अरिल हैलाइड लेते हो तो उन दोनों को चिपकाने के लिए, मतलब इसके लिए फिटिग रिएक्शन, इसके लिए वुर्ट्ज़ रिएक्शन, ऐसा नाम है, तो इन दोनों को कंबाइन करोगे तो वुर्ट्ज़ फिटिग रिएक्शन बोला जाता है। अब इसके साथ ये तो फॉर्म होता ही है, ऑफकोर्स क्रॉस मतलब सेल्फ भी हो जाएगा ना बेटा, ये भी तो प्रोडक्ट फॉर्म होगी। बोलो जरा एक बार, ये भी प्रोडक्ट फॉर्म होंगे या नहीं होंगे? बोलो जरा, बाय प्रोडक्ट ये भी फॉर्म होंगे कि नहीं? नहीं समझ में आया तो नहीं बोलने का, बस नहीं बोलने का, बस काम खत्म। यहाँ तक बात क्लियर है? किसी को कोई प्रॉब्लम है? चलो फिर आगे चलते हैं। मुझे लगता है, मुझे लगता है this is the end of the chapter, लेकिन फाइनल है ये आपका पजल। ओके, पॉलीहैलोजन कंपाउंड्स है। अरे हाँ, इनके यूजेस देखने हमको, मैं बहुत ही क्विकली बता दूँगा क्योंकि ये बहुत ही फालतू चीजें होती है, बहुत ही फालतू चीजें, बहुत ही फालतू चीजें। चलिए जरा देख लेते हैं इनके यूजेस हम। पॉलीहैलोजन कंपाउंड्स, इसका मतलब है कि क्लोरीन दो तीन चार पांच क्लोरोफॉर्म, उसके बाद कार्बन टेट्राक्लोराइड, इनको कहते हैं पॉलीहैलोजन कंपाउंड्स, राइट। तो सबसे पहला पॉलीहैलोजन कंपाउंड है डाइक्लोरोमीथेन। ये देखिए ये वाला डाइक्लोरोमीथेन, इसको मिथिलीन डाइक्लोराइड भी बोलते हैं। तो इसका मतलब यूजेस क्या है, साइड इफेक्ट क्या है वगैरह वगैरह। ये तो इसको सॉल्वेंट की तरह यूज किया जाता है। दूसरा पेंट रिमूवर, कहाँ पे पेंट लगाया उसको निकालना है तो आप डाइक्लोरोमीथेन लेके आओ, निकल जाएगा। इट इज यूज्ड एज, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रोपेलेंट इन एरोसोल। सबसे पहले एरोसोल का मतलब क्या है? शादी होने के बाद, शादी होने के बाद, शादी के बाद स्टेज पर वो व्हाइट कलर का, अ, फवारा मारते, राइट, फ्यूमिंग, पता है कि नहीं? बोलो, अरे बोलो रे भाई, पता है ना, वो कुछ मारते हैं ना, हाँ। या फिर आपके डीओ वगैरह जो होते हैं, या फिर और एक है शेविंग क्रीम अब आ रही है फोम के फॉर्म में, पता है कि नहीं, डायरेक्ट फोम निकलता है उसके अंदर से, यस। तो वो जो फवारा है उस फवारे को बाहर लाने के लिए, मतलब जो लिक्विड उसको बाहर लाता है उसे प्रोपेलेंट कहा जाता है। प्रोपेलेंट मतलब किसी चीज को आगे लेकर जाने वाला, बोट, बोट को आगे लेकर जाने वाले बोट के पैडल्स होते हैं तो उन्हें प्रोपेलेंट कहेंगे। प्रोपेल का मतलब है आगे लेके जाना। तो उस व्हाइट जो फोम रहता है, फेस, झाग, उसको बाहर निकलता है ये वाला लिक्विड, ऐसा लिक्विड। सो एरोसोल को बाहर निकालने के लिए प्रोपेलेंट की तरह काम करता है। उसके बाद It is used as process solvent in manufacture of drugs. Process solvent मतलब कुछ नहीं, रिएक्शन होने के लिए जो सॉल्वेंट लगती है वो सॉल्वेंट की तरह काम करता है। उसके बाद मेटल क्लीनिंग के लिए भी इसका यूज होता है। फिनिशिंग एंड फिनिशिंग सॉल्वेंट मतलब पूरी रिएक्शन होने के बाद जो भी गंदगी है उसको धोने के लिए जो फाइनल काम किया जाता है उसे फिनिशिंग कहते हैं, तो वो सॉल्वेंट भी ये काम करता है सॉल्वेंट की तरह। मिथिलीन डाइक्लोराइड हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम को हार्म करता है। उसके बाद हाँ, अगर लोअर लेवल मतलब कम मात्रा में इसको एक्सपोज हो जाते हो आप, it can lead to impaired hearing. Impaired मतलब खराब हो जाना, आपका सुनाई देने की और देखने की क्षमता कम हो जाती है। उसके बाद मिथिलीन क्लोराइड इन एयर, अगर हवा में है मिथिलीन क्लोराइड ये डाइक्लोराइड, तो आपको डिजीनेस आ सकता है, मतलब चक्कर, नोजिया मतलब मड़मड़, टिंगलिंग मतलब, टिंगलिंग मतलब क्या, ऐसा ऐसा हो रहा है, मतलब हाई, ये देखिए ये लो क्वांटिटी में अगर है तो आपको सुनने में और दिखाई देने में टेंशन है। अगर उसकी क्वांटिटी हवा में ज्यादा बढ़ जाती है, हाई हो जाती है, तो आपको चक्कर आ सकती है। नोजिया मतलब मड़मड़ हो सकता है, टिंगलिंग मतलब स्टिंगिंग मतलब आपको ऐसा चुभता है, मधुमक्खी ने काटा है ऐसा लगता है। उसके बाद नंबनेस, नंबनेस का मतलब है नो सेंसेशन, आपको सेंस लूज हो जाता है। समझ में आया? बोलो, अरे बोलो, क्या ये फालतू है यार, इसमें क्या है। उसके बाद है ये वाला बंदा ट्राइक्लोरोमिथेन, इसको क्लोरोफॉर्म भी बोला जाता है। ऐसा है तो आयोडोफॉर्म, ऐसा है तो क्या बोलोगे, फटाफट बोलो, अरे बोलो, अरे बोलो बेटा, क्या बोलेंगे इसको, बोलो बोलो। यस, क्यों नागेश मुंडे बीएफ बोलोगे क्या? बीएफ के कई सारे मीनिंग होते हैं बेटा, कौन सा वाला लेना चाहते हो आप? ब्रोमोफॉर्म, ठीक है, अच्छी बात है, एग्जाम में मत लिखना बीएफ लेकिन। तो क्लोरोफॉर्म की बात करते हैं, जो अंडरलाइन किया है वही इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैं उतना ही बता रहा हूं। उसका मेजर यूज कहां पे होता है? फ्रेयॉन में। फ्रेयॉन क्या है? रेफ्रिजरेंट है। रेफ्रिजरेंट are to to, इसका नाम याद रखना है। रेफ्रिजरेंट का मतलब फ्रिज के अंदर ठंडी करने के लिए जो गैस यूज की जाती है उसे रेफ्रिजरेंट कहा जाता है। वो कैसे काम करता है ये फिजिक्स में आपको है, थर्मोडायनामिक्स में। फ्रेयॉन का प्रोडक्शन करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसको it was once use, पहले उसको एनेस्थेटिक, एनेस्थेसिया के लिए यूज किया जाता था। एनेस्थेसिया म्हणजे भूल देने, भूल देना, सर्जरी करते वक्त भूल देने के लिए इसको यूज किया जाता था, लेकिन बाद में पता चला कि ये अच्छा नहीं है, तो अब लेस टॉक्सिक सब्सटेंस को रिप्लेस किया गया है उसकी जगह पर, जैसे कि ईथर को अभी यूज किया जाता है, क्लोरोफॉर्म को नहीं। उसके बाद, उसके बाद ये जो छोटा-छोटा दिया है नाइन, नाइन हंड्रेड पीपीएम, अगर शॉर्ट टाइम के लिए ये हवा में है नाइन हंड्रेड पीपीएम के मात्रा में, तो it causes dizziness, fatigue मतलब थकवा ये नहीं, थक जाना, हेडेक मतलब सिर दुखना। उसके बाद क्रोनिक क्लोरोफॉर्म एक्सपोजर, क्रोनिक मतलब बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा अगर एक्सपोजर हो जाता है, क्लोरोफॉर्म बहुत ज्यादा मात्रा में आपके नाक में चला जाता है, तो it causes damage to liver, जहां पे chloroform is metabolise to phosgene, phosgene is very dangerous gas. उसके बाद किडनीज को भी डेंजर है, किसका, क्लोरोफॉर्म का अगर क्रोनिक एक्सपोजर हो जाता है तो। उसके बाद chloroform is stored in closed dark coloured bottles completely filled so that air is kept out. क्योंकि अगर क्लोरोफॉर्म हवा में रख दिया जाए, बॉटल को अगर पैक नहीं किया जाए, तो वो हवा के साथ लाइट के प्रेजेंस में रिएक्ट होके फॉस्जीन गैस पैदा करता है, और ये फॉस्जीन गैस बहुत ही डेंजरस पॉइजनस है। वर्ल्ड वार में इसको यूज किया गया था। उसके बाद है आयोडोफॉर्म। आयोडोफॉर्म is antiseptic, मतलब एंटीसेप्टिक का मतलब क्या होता है, अगर आपको कुछ लगा है तो आप शरीर के ऊपर, मतलब कहां पे जख्म हुए तो उसके ऊपर लगा सकते हो, उसे एंटीसेप्टिक कहते हैं। It has objectionable smell. Objectionable मतलब बहुत ही जल्दी आपको समझ में आएगा। ऑब्जेक्शनेबल मतलब जो आप सहन नहीं कर सकते, ऐसी स्मेल है। अब आयोडोफॉर्म की जगह पर दूसरे भी मेडिसिन का यूज किया जा रहा है। उसके बाद है carbon tetrachloride. Carbon tetrachloride, carbon tetrachloride it is used in the manufacture of refrigerants, मतलब वो जो फ्रेयॉन व्रेयॉन है ना वो। उसके बाद प्रोपेलेंट, जो कि मैंने बताया प्रोपेलेंट क्या होता है। उसके बाद 1960s के मिड तक, मतलब 1965 तक, it was used, widely used as cleaning fluid, सफाई के लिए यूज किया जाता था।
It was also used as a spot remover मतलब दाग धब्बों को निकालने के लिए यूज किया जाता था। फायर एक्सटिंग्विशर मतलब अग्निशामक बोल के यूज किया जाता था। अगर कार्बन टेट्राक्लोराइड का ज्यादा एक्सपोजर हो जाता है तो लिवर कैंसर हो सकता है। इसके मोन कॉमन इफेक्ट्स है dizziness, light headachness, headedness, light headedness मतलब सिर हल्का हुआ ऐसा लगता है, नॉजिया मैंने बताया ये सबकी मीनिंग क्या है, वोमिटिंग उल्टी आना, ये सब हो सकता है। चलो भैया इस पेज में कोई अगर टेंशन है तो बोलो, इस पेज में कोई टेंशन है तो बोलो, वरना आगे चलेंगे हम। अरे बोलो, राइट, ठीक है, फिर आगे वाला कर लेंगे क्योंकि अभी टाइम हमारे पास बहुत ही कम है। बस इतना वाला बताता हूं मैं, ये वाला, ये जो पीछे वाला था कौन था, इसको याद करना पड़ता है, कौन है ये, टेट, कार्बन टेट्राक्लोराइड। ये carbon tetrachloride it causes permanent damage to the nerve cells. हमारे नर्व सेल मतलब क्या है पता है आपको, न्यूरॉन्स। फिर उसके बाद इससे हमें स्टूपर, कोमा, अनकॉन्शियसनेस, डेथ ये सब हो सकता है। मतलब ये स्टूपर, कोमा ये सभी हमारे धीरे धीरे मरने की तरफ जाने की स्टेजेस है। हार्ट बीट की इरेगुलरिटी भी बढ़ सकती है या फिर हार्ट बीट स्टॉप भी हो सकती है। कार्बन टेट्राक्लोराइड जो कि हवा में छोड़ा जाता है उससे हमारी ओजोन लेयर भी खत्म हो रही है। ओके, चलिए उसके बाद।